हेलो फ्रेंड्स आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल सहरा इलेक्ट्रिकल सर्विसेस में आज की इस वीडियो में हम टीवी पैनल की वाइरिंग की बारे में बात करने वाले हैं कि टीवी पैनल की वाइरिंग कैसी की जा सकती है यह जो आपके सामने यह फरनिचर में नहीं है यह बीओपी जिपसम शीट में टीवी पैनल है एलेडी का इसके अंदर भी सीओ भी है अब टीवी की केबल की वाइरिंग टीवी सेटप सेटप बॉक्स बैटने के लिए जो जगा है वो सब कुछ कैसे करते हैं वो आज की इस वीडियो में हम देखने वाले है यह टीवी हमारा एलेडी टीवी यहाँ पर बैटने वाला है और वो जो तीन मॉडल का जो बोर्ड है वो टीवी के पीछे हाइड हो जाने वाला है तो हमारी टीवी के हाइड साड़े तीन फिट है तो हमारा एलेडी टीवी वहाँ पर उपर बोर्ड के बैटने आला है और यह जो छोटा वाला बोर्ड है वो जो है हमारा हाइड हो जाने वाला है टीवी के पीछे इसके अंदर हम यह जो पाइप है अंदर यहां से हम आउडियो वीडियो केबल भी डाल सकती है यह तीन मौडल का बोर्ड है जिसके उपर जिसके अंदर से एक टीवी केबल आ रहा है आउडियो वीडियो केबल आएंगा और यह ध्री पिन प्लग है और इसका जो सुइच है बटन वो यह वाले बोर्ड के उपर है थ्री पिन प्लग है यह टीवी केबल भी इसके अंदर है हम टीवी सॉकेट दालने वाले हैं उसको इस तरीके से यह पैक हो जाएगा और यह थ्री मौडल का बोर्ड हाइड हो जाएगा हमारा जो सेटप बॉक्स है वो यहाँ पर बैटने वाला है सेटप बॉक्स और यह जो दो प्लग है यह सेटप बॉक्स के लिए ही है और यहाँ पर जो डमी प्लेट है हमारा बारा मौडल पे तो यह डमी प्लेट में से हमारा TV cable और audio video cable आके setup box में लगेंगे और यहां से यह TV में लगेंगे इस तरीखे से हमने अगर TV की wiring की तो हमार जो TV cable और जो दूसरे other wires है तो वो hide हो जाते हैं और TV panel खुब सुरत दिखता है नहीं तो क्या होता है अक्सर light fitting के अंदर घल्ती यह हो जाती है कि टीवी बैटने के बाद आउडियो वीडियो केबल, टीवी केबल और एलेडी का कॉड़ वायर, सेटप बॉक्स का कॉड़ वायर सब है तो खुले नजर आते हैं, बहुत गंदा खराब लगता है, तो आप अगर ऐसा टीवी की वायरिंग करेंगे, तो यह सारे की सारे वाय पीचे से ही बटन रहेगा, और यह बहुत एजिली और सिंपल और सोबर नजर आएगा, वीडियो अगर आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, और हमारी यूट्यूब चैनल सहरा एलेक्ट्रिकल सर्विसेस को सब्सक्राइब ज़रूर करें, थैंक्यू वाचिंग वीडियो